हेलो ट्रेडर्स, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे चैनल में और मैं उम्मीद करता हूं आज का आपका जो ट्रेडिंग डे है वो प्रॉफिटेबल हुआ होगा। अभी हम लोग जाने वाले हैं बैंक निफ्टी के चार्ट पे और यहाँ पे दोस्तों चार्ट पे डिस्कस करने से पहले आज मैं आपको एक ऐसी स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं जो आपको कम से कम एट टू टेन परसेंट, ठीक है, महीने भर में कमा के दे सकती है। काफ़ी सिंपल स्ट्रैटेजी है और यहाँ पे आपको कितना कैपिटल इन्वेस्ट करना है, कितना रिस्क लेना है, कितना रिवॉर्ड लेना है, ये सारी बातें हम लोग अभी जानने वाले हैं। लेकिन आज हम लोग यहाँ पे पहले बैंक निफ्टी के बारे में बात करने वाले हैं। हमने आपको एक इंडिकेटर बताया है, काफ़ी अच्छा इंडिकेटर है, फ्री वाला, ठीक है। अभी आपको लगा फ्री वाला, क्योंकि क्या बोलते हैं दोस्तों, फ्री में आपको जो चीज़ें मिलती है आप उसका इस्तेमाल ज़्यादा नहीं करते, ठीक है। आपको लगता है फ्री में मतलब क्या है, ये कोई काम का नहीं है। तो दोस्तों जो लोग, काफ़ी लोग ऐसे बोलते हैं जो फ्री में है उसका कुछ काम का नहीं है, वही जो नॉलेज है बाद में काम में आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बैंक निफ्टी में काफ़ी लोग ट्रेड करते हैं और मैं ये गारंटी के साथ बोलता हूँ वो पाँच दिन में से चार दिन लॉसेस ही करते होंगे, गारंटी के साथ। अगर आप करते हो ना तो कमेंट पे लिखिए हाँ हम करते हैं। डरना का किससे डरने का है? अगर आप लॉस कर रहे हो तो कर रहे हो, प्रॉफिट कर रहे हो तो कर रहे हो, आपको प्रॉफिट हो रहा है तो अच्छी बात है, लॉस हो रहा है तो आपको थोड़ा सा जो है अपना डायरेक्शन फोकस चेंज करना पड़ता है, कुछ मेथड्स चेंज करनी पड़ती है ट्रेडिंग की। तो यहाँ पे देखिए बैंक निफ्टी में जो है ओपनिंग के बाद काफ़ी लोग जो option scalping करते हैं वो तुरंत पोजीशन बनाते हैं, एग्जिट भी ले लेते हैं, उनका रिस्क उतना ही रहता है। लेकिन मैं आपको क्या बता रहा हूँ, ये जो इंडिकेटर है ये आपको एक सेटअप देता है, ठीक है। देखिए फिर रिट्रेसमेंट अभी मैं आपको लगाने वाला हूँ। ये देखिए डे के ओपन के प्राइस है, आज का डे का लो कहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे डे का लो कहाँ पे है, यहाँ पे, ठीक है। तो काफ़ी लोग क्या बोलते हैं, अरे यहाँ पे मार्केट क्लोज होने के बाद भी कोई भी बता सकता है, बताइए उसमें क्या प्रॉब्लम है। मैंने तो आपको लाइव मार्केट में करके दिखाई है ट्रेड्स, फिर रिट्रेसमेंट हो, इंट्राडे हो, बैंक निफ्टी हो, निफ्टी हो, मैंने जाके आप मेरे चैनल पे देखिए, जो भी कमेंट करते हैं ना उनको मैं बोलना चाहता हूँ, जाके देखिए मेरे चैनल पे सबसे ज़्यादा जो है Live Trade की वीडियो हमारे पास आएंगे, भले वो प्रॉफिट के हो लॉस के हो, लेकिन हमने दिखाया है, ठीक है, किस दिन वो अच्छे तरीके से वर्क होता है, कब आपको जो है अच्छा रिस्क लगाना है, किस रिवॉर्ड लगाना है, तो हमने काफ़ी अच्छे तरीके से आपको एक्सप्लेन भी किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लो यहाँ पे बनाने के बाद, ये देखिए ये जो लो बना है, ये बनने के बाद आपको क्या करना है, मार्केट जो है लो बनाया, उसके बाद में रिट्रेसमेंट तो आएगी, ठीक है। बाइंग सेलिंग जो है शेयर मार्केट में चलती रहती है, अगर हैवी सेलिंग आई उसके बाद में थोड़ी सी रिट्रेसमेंट या रिजेक्शन तो आपको देखना मिल सकता है, हमें उसी का ही फायदा यहाँ पे देखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लो मारा, रिट्रेसमेंट आया, एक ग्रीन कैंडल अच्छी बनी, ठीक है, फिर ये कहाँ पे जाके रुका ये आपको वो देखना है, कहाँ पे जाके रुका, ये देखिए पॉइंट फाइव के लेवल पे, ठीक है, पॉइंट फाइव पे। जैसे यहाँ पे इसने रिजेक्शन लिया, आपको यहाँ पे सिर्फ पुट खरीदना है। और यहाँ पे देखिए इस रेड कैंडल से अगर हम लोग काउंट करेंगे तो लगभग आपको मिल चुके हैं 130 पॉइंट, मतलब 80-90 पॉइंट्स आपको इन द मनी वाले पुट ऑप्शन में आ-, आ-, आसानी से मिल जाएंगे, 80-90 पॉइंट्स। आप जाके चार्ट भी देख सकते हो, मैं यहाँ पे अगर आपको चार्ट दिखाऊंगा तो थोड़ा टाइम जाएगा, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हो अगर 130-40 पॉइंट्स की मूवमेंट अगर यहाँ पे हुई है तो आपको वहाँ पे पुट ऑप्शन में कम से कम 70-80 पॉइंट्स तो मिले होंगे। इन द मनी वाले की बात करो, अगर आप डीप इन द मनी वाले होंगे तो कम से कम सौ सवा सौ पॉइंट्स आपको आसानी से मिल जाते हैं।
यहाँ पे देखिए आपको ट्रेड कब लेना है। देखिए कभी कभी आपको रुकना पड़ता है मार्केट में, कभी कभी तीन घंटे चार घंटे तब तक सेटअप नहीं बनता तो रुकिए। आप इनिशियली जो है आपका जो फोकस है कि आपको इसी पे ही ट्रेड लेना है तो उस पर जो है डिसिप्लिन रखो। यहाँ पे आपको मौका मिला, फिर से देखिए यहाँ पे फिर से आया, फिर से आपको मौका मिला। तो ऐसे ट्रेड जो है मार्केट में हर दिन बनते हैं, कभी कभी नहीं बनता है तो उस दिन ट्रेड मत लीजिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है बाबा, मॉर्निंग में सेटअप नहीं बनाए तो मत कीजिए। तो अभी हम लोग अभी बात करने वाले हैं, एक सिंपल सेटअप है जहाँ पे आपको एट टू टेन परसेंट का जो है प्रॉफिट हो सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा चार्ट पे, या थोड़ा सा मैं इसको दे देता हूँ, ठीक है। ये है विप्रो का चार्ट शायद, ठीक है, विप्रो का चार्ट। यहाँ पे आप देखिए चार्ट देखिए, आपको आप यहाँ पे पोजीशन बनाते क्या, यहाँ पे देखिए एक, एक अगस्त है, दो अगस्त है। यहाँ पे देखिए ये पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, मैं इसको कर देता हूँ वन डे में, ठीक है। वन डे में करने के बाद चार्ट को थोड़ा जूम कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे चार्ट हो चुका है जूम आपके सामने विप्रो का। और यहाँ पे आप देख सकते हो इस ग्रीन कैंडल से, इस ग्रीन कैंडल से कितनी मूवमेंट आई है मार्केट में, लगभग 11% दोस्तों। कितना? 11%। लेकिन क्या आप यहाँ पे सोच के पोजीशन बनाते हैं? देखिए मार्केट यहाँ पे एक रेंज बाउंड था, ये मैं मानता हूँ। देखिए रेंज हो गया था मार्केट, ये देखिए एक रेंज हो गई थी, एक रेंज ब्रेक होने के बाद एक अच्छी मूवमेंट आई। लेकिन सभी लोग यहाँ पे रेंज नहीं देखते, ठीक है। काफ़ी लोग तो ट्रेड भी नहीं करते स्टॉक्स में, उनको क्या चाहिए, बैंक निफ्टी, निफ्टी इंट्राडे करो, एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट, चार लॉट, भले प्रॉफिट हो भले लॉस हो, कल फिर से आएंगे बैंक निफ्टी, निफ्टी एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट। ये काफ़ी लोगों का ये शेड्यूल है, काफ़ी लोगों का यही ये बोलता ना, ये, यही फॉलो करते हैं bank Nifty, Nifty, bank Nifty, Nifty. तो मैं उनको यही बताना चाहता हूँ कि मार्केट सिर्फ बैंक निफ्टी, निफ्टी का नहीं है दोस्तों, उससे अलग भी काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पे। स्टॉक से अच्छे रिटर्न थे दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने आपको एक्सप्लेन किया कितना यहाँ पे आपको मिला था, लगभग दस से ग्यारह परसेंट का, ठीक है। दस से ग्यारह परसेंट का यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो जाता। एक लाख के कैपिटल पे आपको ग्यारह हज़ार मिलते कितने दिन में, देखिए कितने दिन में, पंद्रह या बीस दिन में, मैक्सिमम महीने में पकड़िए दोस्तों। बैंक आपको साल में छः या सात परसेंट देती है एक लाख रुपए पे, आपको यहाँ पे महीने में मिल रहे हैं, तो क्या बुरा है। लेकिन आपको यहाँ पे जो करना है ये चीज़ें आपको थोड़ा डिसिप्लिन के साथ करना पड़ेगा कि कैसे आपको यहाँ पे स्टॉक्स मिलेंगे, कौन सा इंडिकेटर लगाना है, एग्जिट भी आपको कब लेना है। देखिए ऐसा नहीं कि हर स्टॉक आपको प्रॉफिट कमा के देगा, ठीक है। आपका जो इनिशियली स्टॉप लॉस होने वाला है वो स्विंग लो होने वाला है, जो इसके पहले का लो होता है वो आपको स्टॉप लॉस रखना पड़ता है। तो यहाँ पे ये केस में आपका स्टॉप लॉस क्या होता था, ये देखिए स्टॉप लॉस आपका ये होता था, ये जो लेवल है 377 की, ये आपका स्टॉप लॉस होता था। ये एक विप्रो का एग्जाम्पल है, हम लोग फेडरल बैंक का भी एग्जाम्पल देखेंगे। यहाँ पे देखिए फेडरल बैंक का एग्जाम्पल, देखिए इस ग्रीन कैंडल से आपको कितने पॉइंट्स मिले हैं, बारह तेरह परसेंट। कितना? तेरह परसेंट दोस्तों।
सामने लाइव है ना दोस्तों, मैं कुछ झूठ बोल रहा हूँ, लेकिन आप क्या करते हो, आप जो है अपना कैपिटल सिर्फ बैंक निफ्टी निफ्टी में इन्वेस्ट करते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा इंडिकेटर आपको यहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे आपको सिर्फ लगाना है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, एक 9 का है और एक 50 का है, ठीक है। 9 और 50 यही दो आपको लगाने हैं और कुछ नहीं लगाना है। ये जो पिवट पॉइंट्स है इसको मैं अभी के लिए क्लोज करने वाला हूँ, ठीक है। अभी आपको चार्ट थोड़ा क्लियर दिखता होगा, ठीक है। तो सिंपल स्ट्रैटेजी आपको बता रहा हूँ कैसे आपको स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है। तो इस ग्रीन कैंडल की हमने बात की थी, ये देखिए ये वाली वो ग्रीन कैंडल है, यहाँ से हमने काउंट किया था। आपको क्या देखना है मार्केट में, ये जो ग्रीन लाइन है ये है नाइन ई एम ए वाली लाइन, कौन सी, नाइन ई एम ए। ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे अगर आप कोई मिस्टेक कर दोगे तो खाली बोर्ड आपको लॉस हो जाएगा, इससे अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए। ये जो ग्रीन लाइन है ये नाइन ई एम ए की लाइन है और ये जो रेड है ये है फिफ्टी ई एम ए। अगर नाइन ई एम ए के ऊपर स्टॉक है इसका मतलब वो है बुलिश, ठीक है, इसका मतलब है वो है बुलिश। अगर फिफ्टी ई एम ए के नीचे स्टॉक है इसका मतलब है वो स्टॉक यहाँ पे हो गया है बेरिश, ये आप समझ लिए। और जब भी ये नाइन ई एम ए की लाइन 50 को क्रॉस करेगी, अगर ग्रीन कैंडल क्लोज देगी, आप यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। और यहाँ पे देखिए इस कैंडल पे आपको ट्रेड लेना है, आपका स्टॉप लॉस आने वाला है यहाँ पे लगभग, ये देखिए ये लो, ठीक है, और आपका टारगेट यहाँ पे है। अभी तक जो है टारगेट कंप्लीट नहीं हुआ है फेडरल बैंक में, लेकिन हमें यहाँ पे पोजीशन को होल्ड करना है। स्टॉप लॉस काफ़ी नीचे है, स्टॉप लॉस की बात मत कीजिए, लेकिन यहाँ पे आपको दोनों चीज़ें फॉलो करनी पड़ती है। जैसे कि हमने विप्रो का एग्जांपल लिया था, चार्ट पे जाएंगे, विप्रो के चार्ट पे देखिए ये लग चुका है फिर से। हमने इस ग्रीन कैंडल की बात की थी, लेकिन आपको ट्रेड जो है यहाँ पे बनती है आपकी, ठीक है, 4 जुलाई को। और यहाँ पे 4 जुलाई को ट्रेड बनने के बाद देखिए पॉइंट्स देखिए आप लगभग 8 से 9 पॉइंट्स, ठीक है। कहाँ पे आपको ट्रेड लेनी है फिर से एग्जाम्पल करता हूँ, ये देखिए एक बार ये जो क्रॉस ओवर है आपको ये देखना है, ठीक है। अगर स्टॉक ग्रीन लाइन क्रॉस करिए रेड लाइन को और वहाँ पे अपसाइड में हमें कोई ग्रीन कैंडल क्लोज मिलती है तो आपको पोजीशन बनानी है। और आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे स्ट्रिक्टली होने वाला है पहले का स्विंग लो, ठीक है, जो यहाँ पे है, ठीक है। ऐसा यही इंडिकेटर नहीं है। अभी देखिए काफ़ी और यहाँ पे मैं आपको स्टॉक्स बता सकता हूँ। ये देखिए एसीसी है यहाँ पे, ठीक है, ये देखिए एसीसी पे तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको देखने मिले, काफ़ी अच्छे मिले हैं। और ये देखिए थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ, ये देखिए इस ग्रीन कैंडल पे, ठीक है, इस ग्रीन कैंडल पे आपको पोजीशन बनानी थी क्योंकि इसने क्लोजिंग अपसाइड दी। आपका स्टॉप लॉस कहाँ पे है, यहाँ पे है, 4% का स्टॉप लॉस है। और आपको लगभग यहाँ पे कितने मिल चुके हैं, एक मिनट, यहाँ से आपको लगभग मिल चुके हैं 11% अभी तक, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्टॉक्स आपको कहाँ से मिलने वाले, सबसे पहले आपका क्वेश्चन ये है, ठीक है, कहाँ से मिलेंगे? तो फ्री में आपको वो स्टॉक्स मिलने वाले हैं, आपको कहाँ पे भी सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आपको जाना है एक website पे जिसका नाम मैं अभी बताऊंगा, ये है उस वेबसाइट का नाम, चार्ट लिंक। फ्री में आपको यहाँ पे स्क्रीनर्स मिलते हैं और फ्री में आपको वहाँ पे जो है स्टॉक्स जो है आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। जो स्टॉक्स आपको मिलेंगे आपको सिर्फ वो स्टॉक्स लेने हैं यहाँ पे, और वन डे के टाइम फ्रेम पे आपको ये चेक करना है। कौन से? वन डे के टाइम फ्रेम पे, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, थर्टी मिनट्स, एक घंटा नहीं, वन डे के टाइम फ्रेम पे आपको चेंज चेक करना है। क्लोजिंग अगर आपको ऊपर के साइड मिलेगी, यहाँ पे पोजीशन बनानी है, स्टॉप लॉस से मेंटेन करना है और ट्रेड में बने रहना है, ठीक है। यही सिंपल चीज़ें और कुछ नहीं है। तो हम लोग आ चुके हैं इस वेबसाइट पे चार्ट लिंक है, और यहाँ पे वो स्कैनर इधर यहाँ पे नीचे है, इसमें आपको थोड़े चेंजेस करने हैं। तो यहाँ पे देखिए ये तीन ई एम है, हमें दो ही चाहिए, ठीक है। इसको हम लोग ओके कर देंगे। यहाँ पे हमने नाइन डाला, यहाँ पे हमने फिफ्टी लिखा, ओके हो गया। यहाँ पे कैश के बदले हम लोग फ्यूचर्स रखेंगे और रन स्कैन करेंगे, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे तीन स्टॉक्स आ रहे हैं, इंडियन रेलवे, आईआरसीटीसी, पेट्रोनेट और जेके सीमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आईआरसीटी का चार्ट आपके सामने है, ओके। क्रॉस ओवर हो चुका है आज, मतलब दो दिन पहले ही हो चुका है यहाँ पे, ये देखिए। तो यहाँ पे हम लोग का टारगेट क्या होने वाला है, देखिए टारगेट में यहाँ पे अभी आपको लगा के दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखिए टारगेट आपका यहाँ से होना चाहिए, ये आपका स्टॉप लॉस है और रिसेंट हाई कहाँ पे है, ये देखिए, ये आपका इनिशियल टारगेट है one S two one point two eight, ठीक है। ये आपका यहाँ पे टारगेट होने वाला है। पेट्रोनेट में देखते हैं सेम सिचुएशन क्या है। पेट्रोनेट ऑलमोस्ट ऊपर चला गया दोस्तों, काफ़ी ऊपर चला गया है, ठीक है। अभी पेट्रोनेट में टारगेट क्या हो सकता है, पेट्रोनेट में टारगेट ये देखिए यहाँ से आपको लेना है लॉन्ग पोजीशन, ये है स्टॉप लॉस आपका होने वाला है स्विंग लो, और यहाँ पे देखिए टारगेट है ये, ठीक है, वन एस टू का टारगेट है यहाँ पे। आज थोड़ी सेलिंग देखने मिली है, लेकिन अगर स्टॉक इतने अच्छे ऊपर चल रहा है तो सेलिंग तो होने वाली ही है उसमें। थर्ड स्टॉक स्टॉक था जेके सीमेंट है, ठीक है। फिलहाल जेके सीमेंट में अभी क्रॉस ओवर हो चुका है और आज एक रेड कैंडल बनी, तो वेट करेंगे अगले एक ग्रीन कैंडल का। अगर आप चाहते हो तो यहाँ पे भी इस, इस ग्रीन कैंडल पे पोजीशन बना सकते हो। आपका स्टॉप लॉस होने वाला है यहाँ पे, ठीक है, लगभग फोर परसेंट के आसपास, और टारगेट यहाँ पे होने वाला है सिक्स परसेंट के आसपास का टारगेट, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्टॉक्स आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पे नीचे जो है बैक टेस्ट भी कर सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया था ये जो डेटा है ये देखिए, ये ट्वेंटी एट का है, ये थर्टी का है, यहाँ पे थर्ड जुलाई का डेटा अभी मैंने आपको दिखाऊँ। ये देखिए एसीसी और हिंडाल्को, मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया एसीसी और हिंडाल्को। हिंडाल्को चार्ट हम लोग ने देखा नहीं था, दिखा रहा हूँ, ठीक है। कभी का ये कभी डेटा है तीन जुलाई का, ठीक है। तीन जुलाई कहाँ पे है, ये देखिए तीन जुलाई, तो थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे, ठीक है। ये है तीन जुलाई ग्रीन कैंडल, ठीक है। समझ में आ रहा है कि दोस्तों? नहीं आता तो बताइए, कमेंट कीजिए कि नहीं आ रहा समझ में दोस्तों। तो यहाँ पे ई एम ए के लाइन के ऊपर कैंडल बनी है ग्रीन वाली, ठीक है, क्रॉस ओवर हो चुका है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए पोजीशन बनाने के बाद आपका स्टॉप लॉस है यहाँ पे कितना, फाइव परसेंट के आसपास का स्टॉप लॉस है। और टारगेट देखिए कितना मिला आपको, लगभग ऑलमोस्ट टेन इलेवन परसेंट मिल चुके हैं, ठीक है। आप यहाँ पे जाके स्टॉक जो है बैक टेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी डेटा है आपके लिए बैक टेस्ट करने के लिए। रिसेंट जो अभी स्टॉक्स आए हैं वो एक अगस्त के ही है और एक अगस्त का हम लोग यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है देख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको हर दिन देखना है कौन से स्टॉक्स है आप यहाँ पे आए हैं, कौन से स्टॉक्स ने क्रॉस ओवर किया है। अगर अभी आप क्या करने वाले दोस्तों, देखिए आपके पास चार पांच स्टॉक्स हो गए, ठीक है। दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए चार पांच स्टॉक्स आपको लेने हैं, ठीक है। एक दो तीन, हमने से चार चार पांच स्टॉक्स लिए, आपको चार पांच स्टॉक्स लेने हैं और उनमें जो है कंबाइंड पोजीशन बनानी है। अगर आपके पास वन लाख के कैपिटल है तो आपको सब में ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट डालना है, ठीक है। एक ही स्टॉक्स में आपको पूरे नहीं डालने हैं, आपको डिवाइड करके डालने हैं। एक स्टॉक में ट्वेंटी परसेंट, दूसरे स्टॉक में ट्वेंटी, वैसे आपको पोजीशन बनानी है। तो अगर आपको आपके पास कैपिटल कम है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, उस पर भी मेरे पास एक सोल्यूशन है, मैं आपको वो जल्दी बताऊंगा। वो मुझे अगर आपको चाहिए तो मुझे जो है कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर उस पर एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। अगर आपके पास कैपिटल कम है, आपको कम कैपिटल में मैक्सिमाइज शेयर कैसे लेने हैं वो आपको मैं जो है बताऊंगा। अगर आपको चाहिए तो नॉलेज, अगर नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आपको वो इन्फॉर्मेशन चाहिए कि हम लोग कम कैपिटल में मैक्सिमम प्रॉफिट जो है या मैक्सिमम स्टॉक्स कैसे यहाँ पे कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं, वो हमें लिखे, मैं उस पर एक ज़रूर डीप में एक वीडियो बताऊंगा। तो आज दोस्तों यहाँ पे देखिए स्टॉप लॉस के बारे में बताया, वन डे के टाइम फ्रेम पे आपको ये देखना है कितने पॉइंट्स आपको यहाँ पे रुकना है। जैसे कि मैंने आपको बताया आपको स्विंग हाई तक रुकना है, वो टारगेट आपका पहले होने वाला है, स्टॉप लॉस आपका स्विंग लो होने वाला है। तो ये सब चीज़ें आप नोट डाउन कीजिए, पोजीशन बनाने वक्त ये सब चीज़ें आपको काम आने वाली है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे with new trade new strategy, तब तक के लिए जय हिंद।